नमस्कार, संसद से सड़क तक में आपका स्वागत है। मैं हूं Suraj Mohan Jha. इस कार्यक्रम में हम संसद में लाए गए विधेयक और अधिनियमों की चर्चा करते हैं, क्योंकि ये विधेयक और अधिनियम आगे चलकर कानून का रूप धारण करते हैं और उनका सीधा सरोकार आपसे और हमसे होता है। इस कड़ी में आज हम बात करने जा रहे हैं लोकहित प्रकटन और प्रकटन करने वाले व्यक्तियों को संरक्षण विधेयक 2010, इसे whistle-blower Bill के नाम से भी जाना जाता है। और इस विधेयक के बारे में बातचीत करने के लिए दो खास मेहमान स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं। मेरे साथ हैं दिव्य ज्योति जयपुरियार जी, आप अधिवक्ता हैं, Delhi में ही आप प्रैक्टिस करते हैं, साथ में राइट टू एजुकेशन से जुड़े हुए हैं, Right to information से जुड़े हुए हैं।
Right to information.
और मेरे साथ हैं मनीष सिसोदिया जी, आप आरटीआई, आरटीआई एक्टिविस्ट हैं। आप दोनों का कार्यक्रम में स्वागत है।
जी, बहुत शुक्रिया।
दिव्य, मैं कार्यक्रम की शुरुआत आपसे करना चाहूँगा। ये जो बिल है इसके बारे में आप हमें बताएं।
ये बिल जो आया इसके पहले इसकी जो बैकग्राउंड है उसके बारे में जान लेते हैं। इसके पहले कई एक बार ऐसे ऐसे इंस्टेंसेस हुए थे कि जिस बार कई एक गवर्नमेंट के ऑफिसर्स ने कुछ डिस्क्लोज़ किया गवर्नमेंट में जो भी करप्शन हो रहा है उसको गवर्नमेंट के अलग अलग एजेंसीज़ को, और उसके बाद उनके नाम प्रकट कर दिया गया और उनके बाद उनको कोई प्रोटेक्शन नहीं मिला और उनके मर्डर भी हो गया। कई एक केसेस हमारे पास इस तरह से हैं। तो इस बिल जो ये बिल लाया गया, इस बिल की की बेसिक मंशा ये यही है कि जो लोग भी सरकार में होने वाले करप्शन है उसको प्रकट करते हैं या कुछ गुप्त बातें जो हैं वो बात बाहर निकाल के आते हैं तो वो उनको कुछ प्रोटेक्शन मिले और उन, उनकी उनकी जान बचाई जा सके। बेसिक मंशा इस बिल की यही है।
ठीक मनीष जी, जैसा कि ये जो विधेयक आ रहा है इसे नाम हिंदी में दिया गया लोकहित प्रकटन और प्रकटन करने वाले व्यक्तियों को संरक्षण देने के, बेसिकली जो सामाजिक सरोकार से लोग जुड़े हुए हैं और जो व्याप्त भ्रष्टाचार या जो अन्याय की चीज़ें होती हैं उसके खिलाफ आवाज़ उठाने वाला, समाज के हित में आवाज़ उठाने वालों के हक में ये विधेयक ऐसा लग रहा है।
ऐसा कहा जा रहा है।
आप सामाजिक कार्यकर्ता हैं, आरटीआई से जुड़े हुए हैं, आप बताएं कुछ इस बारे में।
देखिए, पहली बात तो ये मंशा अच्छी है कि एक ऐसा कानून बनाया जाए कि जो लोग भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, पोल खोलते हैं, उनकी सुरक्षा की जाए। लेकिन अगर इस बिल पे बात करें तो ये सिर्फ मंशा तक तो अच्छा है, पर जब इसके अंदर जाते हैं तो जितना कॉम्प्लिकेटेड आपने इसका नाम लिया ना, उससे कहीं ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड और यूजलेस चीज़ ये साबित होने वाली है। <coughs> दो तीन चीज़ों पे मैं रोशनी डालना चाहूँगा इस बिल में। सबसे पहले तो ये बिल ये कहता है कि देश का कोई भी आदमी, चाहे वो सरकारी कर्मचारी हो या आम आदमी, इसमें अगर वो भ्रष्टाचार कहीं पाता है, राइट टू इन्फॉर्मेशन के जरिए निकालता है या किसी भी तरीके से, तो उसकी शिकायत कर सकता है सीवीसी को। अब सीवीसी यानी कि केंद्रीय सतर्कता आयोग, उसको ये अधिकार दिए गए हैं कि वो उस पर एक्शन लेगा। क्या एक्शन लेगा यहाँ जाके मामला सारा गोल हो जाता है। पहली बात तो सीवीसी को पावर दी गई है कि वो आपकी शिकायत को उठा के कूड़े के डब्बे में फेंक सकता है, वो तय करेगा कि कोई पावर मतलब कोई अच्छी है या नहीं।
शिकायत लेने लायक है या नहीं।
दूसरी बात, उसको सिर्फ इतनी पावर है कि वो एक्शन लेके राज्य सरकार को या जिस विभाग के खिलाफ शिकायत है उसके मुखियाओं को, उसके वहाँ के डिपार्टमेंट के लोगों को कहेगा भाई आपके यहाँ से ये शिकायत मिली, आप इसको ठीक करिए। पुलिस को यूज़ कर सकता है वो। और कुछ कुछ ऐसे क्लॉजेज हैं जो कुल मिला के इम्प्लीमेंट नहीं होने वाले हैं, क्योंकि आप सोचिए कि किसी विभाग के खिलाफ अगर शिकायत आती है और उसी के मुखिया को सीवीसी हमारी चिट्ठी भेज देता है, क्या करेगा, नाम हटा देगा ना। लेकिन जिसमें करप्शन है उनको क्या एक्शन लेना है, वहाँ कुछ नहीं होगा। पहली बात तो ये। दूसरी और चीज़ छोटी सी मैं हाईलाइट करना चाहूँगा कि पॉलिटिशियंस को जब तक इसके दायरे में नहीं लाया जाएगा, क्योंकि आप राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्टिविस्ट के मर्डर के जितने मामले आप देखते हैं, कहीं ना कहीं पॉलिटिकल मास्टर्स उसमें जुड़े हुए हैं। आप ऑफिसर्स को ले आएंगे, मान लीजिए, पहली बात तो ऑफिसर्स भी ठीक से नहीं आ रहे हैं, ऑफिसर्स को ले आएंगे, लेकिन राजनेताओं के गले में घंटी कौन बांधेगा, ये एक बड़ी बात है।
दिव्य जी, जैसा कि मनीष जी ने बताया है कि मंशा अच्छी है लेकिन इसमें कुछ उन्होंने लूप होल बताए। मैं आपसे जानना चाह रहा था कि विधेयक में लोगों को संरक्षण देने के लिए, ऐसे लोगों को जो इस तरह के मामलों को आगे लाते हैं, इस बिल में क्या क्या प्रावधान किए गए हैं, साथ में जो लूप होल मनीष जी ने बताया उसके बारे में हमें बताएं।
एक तो मैं सीधी बात बताऊंगा कि यह बिल सिर्फ उन्हीं लोगों को प्रोटेक्ट करेगा जो जो सिर्फ सीवीसी को कंप्लेन देंगे। एक सिंगल पॉइंट कंप्लेन मैकेनिज्म का ये है कि जितने भी कंप्लेंट्स हैं वो सिर्फ सीवीसी में ही दिए जा सकते हैं। अगर मैंने अगर मान लीजिए मैं एक whistle-blower हूँ और मैंने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को लिखा या फिर मैंने ह्यूमन राइट्स कमीशन को लिखा या किसी दूसरे कमीशन को भी लिखा, तो ये बिल मुझे प्रोटेक्ट नहीं करेगा। ये बिल सिर्फ उसी लोगों को प्रोटेक्ट करेगा जिन्होंने सिर्फ सीवीसी को, को कंप्लेन किया है। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इस बिल के साथ, क्योंकि अगर मैं किसी और मेरे हो सकता है मेरे स्टेट में भी किसी कोई एक ऐसा है जिसमें मुझे कॉन्फिडेंस है कि हाँ ये कुछ एक्शन ले सकता है, मैंने उससे अगर कुछ कंप्लेन किया तो उसमें अगर कुछ प्रोटेक्शन, अगर उसमें मुझे कोई प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा, ये सिर्फ सीवीसी का ही के ही कंप्लेन को प्रोटेक्शन मिल सक मिल सकता है। तो एक जो one point complaint receive receiving का जो इस बिल में प्रावधान है वो गलत है।
प्रावधान किया गया।
वो इसको मतलब इसमें यह भी होना चाहिए कि अलग अलग जितनी भी एजेंसीज हैं, मैं किसी को भी कंप्लेन करूं, उन सब सारी एजेंसीज़ को, उन सब सारी जगह पर ये बिल अप्लाई होना चाहिए। ये बहुत एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इस बिल में।
मनीष जी, आप कुछ कहना चाहें?
मतलब इसमें आप ये देखिए कि जो दिव्यज्योति बता रहे हैं उसको अगर आधार बना के आगे बात करें तो पहली बात तो सीवीसी को ही शिकायत कर सकता हूँ। अगर मुझे भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठानी है और अपनी जान सुरक्षित रखनी है तो मुझे सिर्फ सीवीसी को शिकायत करनी है। अब सीवीसी को आपने पावर, अब निश्चित रूप से पूरे देश के लोग चाहेंगे कि भाई सीवीसी को शिकायत करें, सीवीसी को आपने पावर दे दी है कि वहाँ कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, वो अकाउंटेबिलिटी नहीं है, किसी भी कंप्लेंट को वो आगे फॉरवर्ड करेगा, किसी भी कंप्लेंट को वो कहेगा बकवास है। सिर्फ इतना ही नहीं है, एक और चीज़ नेगेटिव है इसमें जो मैं पिछली बार बताना भूल गया कि अगर सीवीसी ये पाता है कि वो जानबूझ के गलत तरीके से कोई शिकायत की गई है तो शिकायत करने वाले के ऊपर जुर्माना लगेगा।
है, उसको जेल में डाल दिया जाएगा। तो ये तो बड़ी अजीब चीज़ है कि मतलब एक ही ऑप्शन दे रहे हो आप, मेरे पास और जो ऑप्शंस हैं उनमें मेरी जान को खतरा है, एक ही ऑप्शन दे रहे हो जहां मुझे कुछ हद तक कह, आप ऐसा दावा कर रहे हो कि उसमें जान की सुरक्षा मिलेगी, मतलब नाम छिपाया जाएगा या कुछ है। फिर आप अगर वो शिकायत गलत पाई गई, अब शिकायत कैसे गलत पाई जाएगी? अगर मैं आपको कोई शिकायत करता हूँ, जितने सारे मामले हैं वो चाहे <clears throat> Lalit Jha वाला या जितने भी मामले सॉरी जितने भी मामले आए हैं उसमें कहीं ना कहीं पुलिस का इन्वॉल्वमेंट रहता है।
जितने अब तक हुए हैं,
अब सीवीसी को रिपोर्ट कौन देगा साहब ये शिकायत झूठी थी? पुलिस या उसी डिपार्टमेंट के लोग, उसी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के लोग, वही लिख के दे देंगे साहब ये तो शिकायत झूठी है।
मनीष जी, मैं ये जानना चाह रहा था कि अभी ये लोकसभा में आ गया है, उसके बाद इसे स्टैंडिंग कमेटी जो पार्लियामेंट की उसके पास इसे भेजा गया है इसको स्टडी करने का, उसके बाद ये फिर से आएगा, उस पर वोटिंग होगा। उम्मीद की जा रही है कानून मंत्री के हिसाब से कि इसे विंटर सेशन में पास करा लिया जाए।
जी,
स्टैंडिंग कमेटी की इस, इसके बारे में बाबत जो है वो सामाजिक संगठनों से या आम आदमियों से वो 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 सजेशन वो मांगेगा।
उसने रिपोर्ट मांगी है और अभी इस हफ्ते तक ही मांगी है। हाँ।
तो मैं आप चूंकि आरटीआई से जुड़े हैं तो आप किस तरह के सजेशन देना चाहेंगे, चाहे अब कार्यक्रम के माध्यम से या वहाँ, तो उस पर मैं आपसे जानना चाह रहा था।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि कि आ, मतलब अगर भ्रष्टाचार से निपटना है, आप उसको नाम चाहे दो जो दे लीजिए, पहले इसको whistle-blower एक्ट बोले थे, अभी इतना लंबा चौड़ा नाम रख दिया है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कुल मिला के हमारे देश में एक ऐसी संस्था आपको बनानी पड़ेगी जो सरकार और उसकी एजेंसियों के अधीन ना हो। इस बिल की सबसे बड़ी खामी ये है कि सीवीसी तो एक बॉडी है, लेकिन सीवीसी को अगर कुछ एक्शन लेना है तो वो सरकार, राज्य सरकार, राज्य सरकार की बॉडीज, उसकी पुलिस पर अधीन है। ठीक है, अब वो उसके पास ना कोई अमला है ना पावर है, क्या करेगा वो? तो जब तक आपको, अगर आपको करप्शन रोकना है, कितना करप्शन है, पूरा देश त्राही त्राही कर रहा है करप्शन से, अगर आपको उसको रोकना है तो एक बड़ा कदम उठाना पड़ेगा। और बड़ा कदम का मतलब है एक ऐसी एजेंसी जिसको हम, अगर हमारे शब्दों में आप बोलें तो हम बात कर रहे हैं कि आप लोकपाल लेके आइए, जिसमें पॉलिटिशियंस को भी उसके दायरे में लाइए, अधिकारियों को भी उसके दायरे में लाइए और उसको इंडिपेंडेंट एजेंसी के रूप में डेवलप कीजिए।
दिव्य, जैसे कि इन्होंने मनीष जी ने बताया कि मैंने इनसे पूछा था कि स्थायी समिति के पास ये गया है, सजेशन के तौर पर उन्होंने बताया कि लोकपाल की भी उन्होंने बात की, साथ में राजनेताओं को भी इसके दायरे में लाने की बात की और इसे सीवी से सी तक केंद्रित न रखा जाए, इसको इसका दायरा बढ़ाया जाए। आप अधिवक्ता हैं, वकील हैं, कानून की समझ के हिसाब से आप किस तरह की राय देना चाहेंगे?
एक तो जो इसमें सबसे बड़ी बात है कि जो whistle-blower है उसको प्रोटेक्शन की बात होनी ही चाहिए। उसमें वो किसी भी एजेंसी पर कहीं पर भी वो अपना विसल ब्लो करे, कहीं भी सूचना दे, उसको तो प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए। एक जो मनीष ने जो एक बात बोली कि इसमें पनिशमेंट का प्रोविज़न है, लेकिन उसका करस्पॉन्डिंग कोई प्रोविज़न रिवॉर्ड का नहीं है। अगर मेरे मेरे कंप्लेन पे अगर कुछ रिकवरी होती है या कुछ पत, मेरा मेरे इसको सही पाया जाता है तो मुझे रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, इस बारे में कोई प्रोविज़न नहीं है। और सबसे जो ज़्यादा जो मुझे परेशान करती है वो बात यह है कि जो विसल ब्लोअर्स हैं उन पर ओनस है डॉक्यूमेंट्री प्रूफ देने का। अगर मैं किसी सरकारी ऑफिस में हूँ, अगर मैं विसल ब्लो करता हूँ और मैंने सिर्फ एक चिट्ठी लिख दिया कि यहाँ पर ये चीज़ होने वाला है या फिर इस तरह से अगर हुआ है, तो सिर्फ उस बात पर नहीं, मुझे उसके डॉक्यूमेंट्री प्रूफ देने पड़ेंगे। एक आप ये एक बात समझिए, जो एक whistle-blower है उसे अगर सरकार के अंदर के बारे में पता है वो तो ठीक है, लेकिन अगर जब तक उसके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं आए तब तक वो कंप्लेन नहीं कर सकता है। डॉक्यूमेंट्स वो ले नहीं सकता है क्योंकि वो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में डॉक्यूमेंट्स हैं नहीं। अगर वो सिर्फ अगर कंप्लेन करे सीवीसी के मैकेनिज्म से, अगर उस सारे डॉक्यूमेंट्स को फिर सीवीसी अगर मंगा के फिर से इन्वेस्टिगेट करे तो बात तो समझ में आती है, लेकिन ओनस टू गिव डॉक्यूमेंट्स ये अगर whistle-blower के ऊपर अगर दे दिया जाए तो ये बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम है और ये है इस इस बिल में ये प्रॉब्लम है।
ये ये समस्या की जड़ है। मनीष जी, मैं एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा, जैसा कि दिव्य जी ने भी बताया मुझे कि इस पर सारी जो जिम्मेदारी है whistle-blower के डाल के डाल देगी और डॉक्यूमेंट वो जुटाएगा।
जी।
ये एक आम साधारण केस की तरफ जाऊं, अगर एक आम आदमी किसी चीज़ को लेकर पुलिस के पास या कोर्ट के पास जाती है तो उससे भी अपेक्षा तो यही की जाती है कि वो इन सब चीज़ों को मुहैया करा के दे ताकि अपने ताकि उसका केस मजबूत हो। तो ये भिन्न किस तरह से बैठता है?
देखिए, अगर मैं किसी तरह का भ्रष्टाचार फेस कर रहा हूँ या देख रहा हूँ और उससे पीड़ित हूँ या उसके खिलाफ आवाज़ उठाना चाहता हूँ तो मुझे दो चीज़ें चाहिए। एक आम आदमी के रूप में मैं भाषा में बोलूँ, एक तो यह है कि मुझे पीड़ित ना किया जाए, मुझे उस मतलब मैं ना भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठा रहा हूँ, मुझे विक्टिमाइज ना किया जाए, पहली बात। और दूसरी बात, जिस पे मैं शिकायत कर रहा हूँ, जो मैं मुद्दा उठा रहा हूँ, उस पर एक्शन भी हो, ठीक है। दोनों ही चीज़ें इसमें नहीं है। इस कानून में कहा तो जा रहा है कि ये पीड़ितों की सुरक्षा करेगा और ये सब है, पर मुझे नहीं लगता कि पीड़ितों की सुरक्षा होगी कैसे, क्योंकि जिस जिनके खिलाफ शिकायत है कुल मिला के सीवीसी उन्हीं को भेज देगा। डॉक्यूमेंट्री प्रूफ की जहाँ तक बात है, आपने उठाया मुद्दा, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ देने की अपेक्षा तो की जाती है, लेकिन जब आप एक बार एफआईआर कराते हैं उसके बाद अगर वो पुलिस, क्योंकि मुझे लगता है दिव्य ज्योति उस पर ज़्यादा प्रकाश डाल सकते हैं, लेकिन फिर भी एक बार पुलिस के पास चला गया, अब पुलिस की जिम्मेदारी है कि वो सारी फाइलों को खंगोलेगी, सारे उसको डॉक्यूमेंट्स को निकालेगी, लोगों से बात करेगी, गवाहों से बात करेगी। तो सीवीसी के पास इस तरह का एक मैकेनिज्म होना चाहिए। आप सिर्फ शिकायत करने वाले पर डाल दीजिए कि भाई
मैं मैं हाँ, एक बात तो जैसे ये देखिए, जहाँ पुलिस में एफआईआर अगर कराते हैं, पुलिस के एफआईआर में और सीवीसी के कंप्लेंट में दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर है।
दिव्य जी, मैं आपसे जानना
जब हम पुलिस में एफआईआर कराते हैं तो उस समय में क्राइम हो चुका होता है और इन सीवीसी के इस मामले में whistle-blower प्रोटेक्शन में कई बार ऐसी स्थितियाँ आएंगी जहाँ पर क्राइम अभी तक हुआ नहीं है या होने के चांसेस हैं और अभी उस सब तरह की बात है। दूसरी बात, जब वहाँ क्राइम हो चुका होता है तब हमारे पास कुछ ना कुछ डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस होते हैं और पुलिस को हम सिर्फ वही देते हैं जो हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल होते हैं। वहाँ पर भी अगर प्राइमा फेसाई, अगर मेरे सिर्फ स्टेटमेंट से भी प्राइमा फेसाई अगर लगता है कि अगर क्राइम हुआ है, तब पुलिस उस प्राइमा फेसाई एविडेंस पर स्टेटमेंट पर ही इन्वेस्टिगेशन शुरू करके खुद से भी इन्वेस्टिगेट करके डॉक्यूमेंट जमा कर सकती है और करती भी है। जितने भी करप्शन केसेस हैं उसमें पुलिस ने खुद से डॉक्यूमेंट जमा किए हैं और जमा करके बाद इन्वेस्टिगेशन किया है। अब जहाँ तक सीवीसी whistle ब्लोअर्स एक्ट की बात है, इसमें जो whistle-ब्लोअर्स की बात है, यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स मेरे पास आए ये हमेशा ज़रूरी नहीं होता है। मैं ज़रूर उस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा हूँ और मुझे अंदर की बात पता है, लेकिन डॉक्यूमेंट्स मेरे पास हों ये हर हर समय ज़रूरत नहीं, ज़रूरी नहीं होता है। वो कुछ ना कुछ मैकेनिज्म इस तरह से निकालना होगा कि मेरे पास जितनी भी जानकारी है, अगर मैंने सारी जानकारी अगर दे दी और प्राइमा फेसाई अगर उससे केस बनता है तो जो भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है वो सरकार से या उस पर्टिकुलर एजेंसी से सारे डॉक्यूमेंट्स निकाल कर लाए और फिर उसको इन्वेस्टिगेट करे।
बिल्कुल, व्यवस्था को थोड़ा लचीला बनाने की जरूरत है। लोकहित प्रकटन और प्रकटन करने वाले व्यक्तियों को संरक्षण विधेयक 2010 26 अगस्त को ये लोकसभा में आया है। स्टैंडिंग कमेटी, पार्लियामेंट के स्टैंडिंग कमेटी के पास अभी ये अध्ययन करने के लिए गया है, हुआ है। उसके बाद शीतकालीन सत्र में इसके आने की उम्मीद है। जहां तक हमारे दोनों मेहमान स्टूडियो में मौजूद हैं, उनका कहना है कि ये मंशा एक अच्छी मंशा के साथ लाया जा रहा है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ों को जो है उसको व्यापकता की ज़रूरत है। सीबीसी पे ज़्यादा निर्भरता के अलावा इसे बढ़ाने की ज़रूरत है। तो जब अगले सेगमेंट में हम आएंगे तो बात करेंगे कि किस तरह के विसल ब्लोवर्स की प्रॉब्लम होती है, किस तरह की समस्याओं से उन्हें ज़मीन के स्तर पर जूझना पड़ता है, क्योंकि जो दोनों गेस्ट मेरे साथ अभी स्टूडियो में मौजूद हैं वो ज़मीन से जुड़े हुए हैं। तो इन सब बातों को जानने की कोशिश करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद संसद से सड़क तक में आपका स्वागत है। कार्यक्रम में आज हम चर्चा कर रहे हैं लोकहित प्रकटन और प्रकटन करने वाले व्यक्तियों को संरक्षण विधेयक 2010, जिसे अंग्रेजी में the public interest disclosure protection of informers bill 2010 भी कहते हैं। मनीष जी, ब्रेक पे जाने से पहले हमने इस विधेयक के बारे में चर्चा की, इसके पॉजिटिव और नेगेटिव रूप के बारे में चर्चा की। मैं जानना चाह रहा था कि जो लोग होते हैं विसल ब्लोअर्स, जो चीज़ों को आगे लाने का काम करते हैं, किस तरह की समस्या उन्हें ज़मीन पर झेलनी पड़ती है?
देखिए, मैं आपके सामने दो छोटे छोटे उदाहरण जो बड़े व्यापक राष्ट्रीय स्तर पर उठे। सत्येंद्र दुबे, एक इंजीनियर जिसको लग रहा है कि वो साफ साफ देख रहा है कि मेरे डिपार्टमेंट में खूब भ्रष्टाचार है, उसके ऊपर और नीचे सब लोग भ्रष्टाचार में लिप्त हैं। वो प्रधानमंत्री कार्यालय को एक चिट्ठी लिखता है, प्रधानमंत्री कार्यालय से वो चिट्ठी लीक हो जाती है, उन ठेकेदारों तक पहुंच जाती है जिन्होंने करप्शन किया हुआ है, उन इंजीनियर्स को पता चल जाता है, उसके बाद उसको मार दिया जाता है। मंजुनाथ का नाम आपने सुना ही होगा इसी समय। तो एक तो whistle-blower जो सरकार में काम कर रहे हैं वो करप्शन होते हुए देख रहे हैं और वो उसको चाहते नहीं हैं, लेकिन अपने पद और अपनी पावर्स उनके पास नहीं है कि वो कुछ एक्शन ले सकें, तो वो विसल ब्लो करना चाहेंगे, वो इसके खिलाफ आवाज़ उठाना चाहते हैं। उनको पावर मिलनी चाहिए, उनको प्रोटेक्ट होना, प्रोटेक्शन होना चाहिए और ऐसा व्यवस्था होनी चाहिए कि वो जो बात उठाएं वो एक्शन लिया जाए और उनके ऊपर इतनी जिम्मेदारी ना डालें साहब आप सारे डॉक्यूमेंट भी आप जुटा, अरे आपको बता दिया भाई करप्शन हो रहा है, सरकार का काम है ना या सीवीसी का काम है ना कि भाई करप्शन हो रहा है तो उसको रोके। अब ये मेरी, आप सारी जिम्मेदारी मेरे ऊपर डाल देंगे कि मैं ही सारे डॉक्यूमेंट जुटा के दूंगा तो फिर मैं तो नहीं उठाऊंगा आवाज़, पहली बात। दूसरे, आम आदमी की बात करें जो सरकारी नौकरी नहीं कर रहे हैं, सरकार के किसी काम में हिस्सा नहीं है, अपने विभाग में भ्रष्टाचार का आवाज़ नहीं उठाना चाहते हैं, जिसमें अमित जेठवा एक बड़ा उदाहरण है, अभी हालिया उदाहरण है। राइट टू इन्फॉर्मेशन से उन्होंने तमाम इन्फॉर्मेशन निकलवाई। वहाँ देखिए आप, एक पॉलिटिशियन का मामला था, एक राजनेता पर लगातार आरोप लग रहे हैं और कुछ विशेष व्यक्तियों पर लग रहे हैं कि वहाँ वो इलीगल तरीके से माइनिंग करा रहे थे। अब उसके खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठानी चाहिए, उसमें कुछ अधिकारी भी शामिल थे, कुछ ठेकेदार शामिल थे, कुछ नेता शामिल थे। इसको कैसे रोका जाएगा? अब पूरा उनस मतलब सारा इसका सेंटर है एक राजनेता या कुछ राजनेता, कुछ पावरफुल लोग, वो ना सरकार में है, है ना आपके सिस्टम से कहीं से कंट्रोल हो रहे हैं डायरेक्टली इस तरह से जो सीवीसी वाला सिस्टम लग, तो उनको कैसे कंट्रोल करोगे? तो जब तक एक व्यापक दृष्टि वाला, जो आपने सवाल पूछा बहुत बढ़िया है कि whistle-blower को क्या प्रॉब्लम होती है, उसकी प्रॉब्लम को समझते हुए जब तक एक बिल ड्राफ्ट नहीं होगा, मुझे लगता है कि ये मंशा तक रहेगा।
ज़मीन पे कुछ नहीं उतरने वाला है।
दिव्य, जैसा कि ये विधेयक है, ये विधेयक आया है तो कहीं ना कहीं अपने आप में ये प्रमाण तो होता है कि सरकार ने इस ओर whistle-blower की सुरक्षा को लेकर के उन, के, की बात उनके जहन में थी, इसलिए बिल ड्राफ्ट हुआ है और अब पार्लियामेंट में आया है। तो मंशा साफ है, इसमें एक ये कही जा सकती है बात कि इसमें क्या-क्या और चीज़ें जुड़नी चाहिए, तो उससे, उसको लेकर तो ज़मीनी जैसे कि समस्या इन्होंने बताई है, तो कानून की समस्या में बताइए कि जो आम आदमी है वो प्रोत्साहित कैसे होगा इस बिल से भ्रष्टाचार को के खिलाफ लड़ने के लिए और चीज़ों को।
मेरे हिसाब से इस बिल से, इस बिल को, को अगर एक्ट बन जाता है, अगर जैसी जैसी स्थिति अभी है, अगर इसी में एक्ट बन जाता है तो कोई भी प्रोत्साहित नहीं होगा प्रोड्यूस किसी भी
नहीं, मैं दिव्य एक कहना चाह रहा था कि ये बिल है, अभी पहले ऐसा कुछ था नहीं कि whistle-blowers की सुरक्षा के लिए कोई कदम उठाया जाए। अब चूंकि एक बिल आया जिसमें माना कि 10 कदम सही नहीं है, 2 कदम ऐसे हैं जो प्रभावी हैं। अभी बिल आ जाए उसके बाद संशोधनों का तो एक माध्यम अपने आप बना रहता है।
संशोधनों का माध्यम बना है, बहुत सही है, और अगर संशोधन अगर इसमें हो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बिल जिस फॉर्म में अभी भी है इस फॉर्म में ये किसी को प्रोटेक्ट नहीं करेगा। मैं आपको एक और छोटी सी बात बताता हूँ। सीवीसी इस बिल में सब कुछ, सारा इन्वेस्टिगेशन का जो पावर है वो सीवीसी के पास है, सीवीसी ही सब कुछ कर सकता है। अब सीवीसी का जो इन्वेस्टिगेशन का मैकेनिज्म है, सीवीसी का जो मैकेनिज्म है वो किस तरह से काम करता है, इस पर भी गौर करने की बात है। सीवीसी एक तो Delhi में है और सीवीसी को असिस्ट करने के लिए हर एक ऑफिस में सीवीओज होते हैं, सेंट्रल विजिलेंस ऑफिसर्स होते हैं। और सीवीसी के पास अगर कोई भी कंप्लेन अगर आता है तो सीवीसी उन्हीं सीवीओज के के साथ को के हेल्प से वो इन्वेस्टिगेशन करता है। ये यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन ये सीवीओज कौन से कौन होते हैं? सीवीओज जिस डिपार्टमेंट में अगर किसी डिपार्टमेंट अगर सीवीओ है वो उसी डिपार्टमेंट का कोई ऑफिसर होता है, not necessarily the senior most, कोई भी एक ऑफिसर हो सकता है। अगर मान लीजिए मैं अपने डिपार्टमेंट का सीवीओ हूँ और मेरे डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी के खिलाफ अगर कोई कंप्लेन अगर सीवीसी में आती है, सीवीसी मुझे इन्वेस्टिगेट करने को भेजता है, या हेड ऑफ द डिपार्टमेंट में अगर हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हूँ और मुझे इन्वेस्टिगेट करने भेजता है और मैं खुद ही मेरे खिलाफ ही कंप्लेंट अगर है तब मैं क्या इन्वेस्टिगेट करूँगा करूँगा? तो सीवीसी का जो ये मैकेनिज्म है, जो इन्वेस्टिगेट करने का जो मैकेनिज्म है, उसको भी इंडिपेंडेंट मैकेनिज्म होने की बहुत ज़रूरत है। और इस बात पर, इस बात को लेकर इस बिल में इस तरह से मुझे कुछ भी दिख, दिखता नहीं है।
इसमें हाँ, इसमें एक छोटी चीज़ मैं और जोड़ना चाहता हूँ जो इस बिल की एक बहुत बड़ी खामी मुझे नज़र आ रही है कि बार बार ये कहा जा रहा है कि सीवीसी को पावर दी गई है, लेकिन सीवीसी को पावर देते हुए भी ये बिल ये कहता है कि भाई अगर किसी विभाग में जॉइंट सेक्रेटरी लेवल का अधिकारी भी ये कह देगा कि ये वाले मामले में आप फाइल मांग रहे हैं और सीवीसी को नहीं दी जा सकती क्योंकि इससे किसी का डिफेमेशन हो जाएगा, इससे फलां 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 कारण से आपको नहीं दी जा सकती है, मतलब उसमें कुछ कुछ बहुत ही वेग से कारण हैं, किसी का पर्सनल डिफेमेशन से लेके और राष्ट्र की सुरक्षा तक के मुद्दे उसमें जोड़े गए हैं, तो आप सीवीसी को नहीं दी जा सकती है।
मनीष कुछ कहना चाह रहे
अब आप अपनी सीवीसी पे भरोसा नहीं कर रहे हो, मतलब सरकार का कोई भी अधिकारी, एक सीनियर लेवल अधिकारी सीवीसी को फाइल देने से मना कर सकता है, आप अपेक्षा कर रहे हो कि वो कंप्लेनेंट तो देगा, इन्फॉर्मर तो देगा आपको, पर सीवीसी को पावर नहीं दे रहे हो कि आप सरकार से वो सारी फाइल ग्रैब कर सके, तो वो कैसे इन्वेस्टिगेट करेगा? आप बोल रहे हो कि सीवीसी को इतनी सारी पावर दे रखी है, तो कहाँ है वो पावर्स?
मनीष जी, जैसा कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना में जो है वो होता है कि वो कानून जब ज़मीन पर उसे लागू करने के बाद सामाजिक संगठनों की सहायता से सरकार या जो लोकल प्रशासन है वो सोशल ऑडिटिंग जैसे प्रावधान रखे गए हैं ताकि कहीं तो कुछ पॉजिटिव जो चीज़ें हैं वो निकल के आ रही हैं और जो उसका प्रभाव नजर आता है। तो मैं ये जानना चाह रहा था कि जैसे ये विधेयक है, जब ये वास्तविक में आएगा अधिनियम बन के एक्ट जब बन जाएगा, उसके बाद मैं सोशल जो एक्टिविस्ट हैं वो मिलके और सरकार मिलके कुछ ऐसा करें कि इसे प्रभावी बनाया जा सके।
देखिए, अगर इसके जो प्रावधान हैं वो इतने कमज़ोर बने रहे तो मुझे शक है कि एक बहुत अच्छा सीवीसी भी हमारे पास आ गया तो वो भी हैंडीकैप रहेगा, उसके हाथ बंधे रहेंगे, वो निर्भर है सब चीज़ों पर। तो मुझे नहीं लगता अब इसमें सामाजिक कार्यकर्ताओं की भूमिका कहाँ से आएगी, मुझे तो अभी दिखती नहीं है।
हाँ, दिव्य, जैसा कि मैंने अभी मनीष जी से भी यही सवाल किया, मैं आपसे भी कहना चाहूँगा, अभी जो है बिल अभी आया है, स्टैंडिंग कमेटी के पास गया है, अभी जब ये वोटिंग के लिए आएगा तो इसका इसमें ड्राफ्ट में कुछ सरकार के पास आएगा, तो ऐसी स्थिति में जो सामाजिक संगठन है, प्रभावशाली लोग हैं, वो अगर सरकार से बात करें, वो अगर कुछ डालें, जैसे जिन बिंदुओं पे आप लोगों ने प्रकाश दिया है कि अगर उन बिंदुओं को इसमें डाला जाए तो ये प्रभावी हो सके, ऐसी कोशिश की जा सकती है?
कोशिश की जा सकती है और करनी ही होगी। अब जिस तरह से राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट को ही लेकर देखिए, राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट बना था तो उसमें जितने भी सर, जो लोग जुड़े हुए थे राइट टू इन्फॉर्मेशन मूवमेंट से, उन सबसे सरकार ने मदद ली थी और एक तरह से राइट टू इन्फॉर्मेशन मूवमेंट के लोगों ने ही एक्ट को ड्राफ्ट किया था। तो इस एक्ट को भी जहाँ तक बात हो रही थी, जिससे हमें ये एक्ट कैबिनेट ने पास किया था, उससे मुझे याद है मैंने मनीष से भी बात की थी और लोगों से भी बात की थी कि मुझे इस एक्ट की कॉपी चाहिए, और ये एक्ट कहीं पर अवेलेबल नहीं था। जब तक ये इसमें पार्लियामेंट टेबल नहीं हुआ तब तक, उसके पहले तक कहीं पर भी अवेलेबल नहीं था।
इंट्रोड्यूस होने के
इस एक्ट को लेकर सरकार इतनी ज़्यादा हद तक सीक्रेटिव है और इसको कहीं पर भी अवेलेबल नहीं करा रही थी उस समय के लेवल पर। अब तो अवेलेबल है, इजीली अवेलेबल है, आसानी से मिल जाता है, लेकिन और उस पर भी जब डिस्कशन हो रहा है तो इस पर बहुत, मतलब मुझे सरकार का रवैया मतलब बहुत खुला हुआ नहीं लग रहा है।
मनीष, मैं इसको मैं दूसरे बिल से जोड़ना चाहूँगा। एक बिल जो है यातना निवारण जो बिल अभी वो भी आया था, लोकसभा में पास होकर राज्यसभा में उसमें अटक गया, वो स्टैंडिंग कमेटी के पास दोबारा से गया है।
लोकसभा में आया था, राज्यसभा में रह गया।
वो इसलिए गया क्योंकि लोकसभा में पास होने के बाद उसकी यातना जो शब्द है, टॉर्चर शब्द को लेकर वहाँ पर कोई दिक्कत थी। तो ऐसे ही जब ये इसके ऊपर जब ये फ्लोर पे जाएगा, लोकसभा और राज्यसभा में जाएगा, इस पर व्यापक चर्चा होगी, उसमें भी सांसद होंगे जो है, कई चीज़ों को हो, कई लोग इसे डीपली स्टडी करते हैं। ऐसी स्थिति में उसे तब भी हम अपने जनप्रतिनिधियों के द्वारा इसे एक अच्छी डिबेट में इस चीज़ों को शामिल करवा सकते हैं। जैसे यातना शब्द को लेकर हुआ है, इस बिल को लेकर भी हो सकता है कि इसमें ये क्लोज जोड़े जाएँ।
बिल्कुल हो रहा है। और जैसे देखिए आप इस मुद्दे को उठा रहे हैं तो कहीं ना कहीं मीडिया भी इसमें सहभागिता निभा ही रहा है कि भाई इसमें जो खामियां हैं उनको जनता के माध्यम, जनता तक और बाकी जो जनप्रतिनिधि हैं उन तक पहुंचाया जाए। आपने ये बताया और ये हो भी रहा है, मुझे भी मालूम है इसके बारे में कि जो पार्लियामेंट्री कमेटी है उसके पास में रिप्रेजेंटेशन दिए जा रहे हैं कि भाई इसमें ये ये खामियां हैं, इनको ठीक किया जाए। उसका अभी समय मुझे लगता है अभी दो तीन दिन में उसका समय समाप्त होने वाला है जो उसकी, तो जो जो है, और उसके बाद अपने अपने क्षेत्र के सांसदों से बात करके अगर देश भर के लोग ये चाहते हैं कि ये बिल अच्छे फॉर्म में आए तो एक मुहिम चला के अपने अपने क्षेत्र के सांसदों से बात करें। वो आखिरकार आपके जनप्रतिनिधि हैं, आपकी आवाज़ को उठाने के लिए संसद में आए हैं। आप उनके उनको बोलिए कि ये गलत बिल पास हो रहा है, इसको ठीक कराइए।
तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि लोकसभा टीवी के माध्यम से आप चूँकि सामाजिक कार्यकर्ता हैं, आरटीआई को सफल बनाने के लिए आप ज़मीन पे रहते हैं, लोगों को में जागरूकता फैलाते हैं, तो आप ही बताइए आम आदमी किस तरह से इस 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 विधेयक को समझ के अपने जनप्रतिनिधि जो उसके स्थानीय सांसद हो उनको, स्थानीय विधायक हो उनको इस बाबत में बात करें, जैसे वो पानी बिजली की बात को लेकर उनके दरवाजे तक पहुँचता है कि भाई ऐसी ऐसी चीज़ आ रही है और ये चीज़ पास होना चाहिए, इसमें ये चीज़ जुड़नी चाहिए, इसको लेकर कैसे जागरूकता है?
जी बिल्कुल बिल्कुल। और आ, मुझे लगता है कि मीडिया को इसमें बहुत बड़ी भूमिका निभानी पड़ेगी कि लोगों तक ये बात पहुंचे कि एक बिल आ रहा है और इसमें ये खामियां हैं, क्योंकि कुछ भी करिए आप, समाज सेवकों की, सामाजिक कार्यकर्ताओं की अपनी एक सीमा है उनकी पहुंच की, वो आप लोग कर रहे हैं। कार्यक्रम देख रहे तमाम लोगों से मैं ये कहूँगा कि अगर आप इस चाहते हैं कि ये एक अच्छे बिल के रूप में देश में लागू हो तो अभी अपने सांसद से, क्योंकि वो आपको प्रतिनिधित्व कर रहा है संसद में, उससे बात करिए, उससे मिलिए। आपने बड़ा अच्छा शब्द कहा, जैसे आप बिजली पानी के लिए मिलते हैं, बिजली पानी तो छोटी चीज़ें हैं, ये देश में भ्रष्टाचार का मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है जो सारी चीज़ों को अफेक्ट कर रहा है। आप मिलिए, उस पर दबाव बनाइए। जिस तरह से आप तमाम जुगाड़ करके, जाति के जुगाड़ करते हैं, क्षेत्र के जुगाड़ करते हैं और तमाम राजनीतियों के जुगाड़ करते हैं, व्यापार के जुगाड़ करते हैं, लॉबिंग कीजिए और उस सांसद को बोलिए कि आपको पार्लियामेंट में ये बात उठानी ही पड़ेगी, आप हमको प्रतिनिधित्व कर रहे हैं।
बिल्कुल। दिव्य ज्योति, समय लगभग समाप्त हो गया। आपके आखिरी जो टिप्पणी आपसे ही लेना चाहूँगा, जो विधेयक है इसमें मैं आपसे सुझाव जानना चाहूँगा, आप सुझाव क्या क्या देना चाहेंगे ताकि सफल हो सके?
सबसे अच्छी सब दो, इसमें दो तीन बातें जो हम लोगों ने प्रोग्राम में अभी चर्चा की उसमें सबसे अच्छी बात अभी ये है कि इसमें सबसे बड़ा सुझाव सुझाव ये है कि इसमें जितने भी पब्लिक जो लोग जुड़े हुए हैं इस बिल, इस मुहिम से, उन सबको इसमें साथ लेकर एक फिर से एक नया ड्राफ्ट बिल बनाएं, क्योंकि ये जो ड्राफ्ट, ये जो बिल है, ये बिल हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। इसमें इसमें बिल को, इस बिल बहुत सुधार करना होगा।
इस बिल, इस विधेयक में सुधार सुधार की ज़रूरत है। लोकहित प्रकटन और प्रकटन करने वाले व्यक्तियों को संरक्षण का जो विधेयक अभी आया है ये एक अच्छी मंशा के साथ आया है, लेकिन इसमें सुधार की ज़रूरत है। जैसा कि हमारी चर्चा में भी आया है कि सामाजिक संगठन हो, आम आदमी हो, मीडिया हो, उनको एक दबाव बनाना पड़ेगा। अपने सांसदों तक बिजली पानी के अलावा इस बात को भी उठाना पड़ेगा कि भ्रष्टाचार से लड़ने के लिए एक विधेयक आ रहा है, जिस पे आप जब लोकसभा और राज्यसभा में जाएं तो उस पर एक ऐसी चर्चा करें और इस बिल में कुछ अच्छे प्रावधान जोड़ने की कोशिश करें। आप दोनों इस कार्यक्रम में आए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले सप्ताह फिर किसी विधेयक और अधिनियम को लेकर आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।